जी लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अब हम एक डिफाइनिंग मॉड की तरफ आ रहे हैं और हम देख रहे हैं कि शम्पीटर साहब का आइडिया ऑफ Entrepreneurship, जो कि इनोवेशन से बाद एंटरप्रेन्योर की एक टर्म को कॉइन करता है, और वो टर्म इसलिए कॉइन करता है कि वो मुख्तलिफ डेफिनेशंस को लेकर आता है। वो सर्कुलर थ्योरी की बात करते हैं, सर्कुलर फ्लो की बात करते हैं, कॉस्ट रिडक्शन की बात करते हैं, मार्केट इनोवेशन की बात करते हैं, प्रोडक्शन यूटिलिटी की बात करते हैं, मार्जिनल जो है वो इक्विलिब्रियम की बात करते हैं, मार्जिनल इकोनॉमी की बात करते हैं, और वो ऐसे स्ट्रक्चर की बात करते हैं जिसके अंदर सिस्टम में रहकर भी इनोवेशन हो सकती है और सिस्टम के अगेंस्ट जाकर भी इनोवेशन हो सकती है। लेकिन वो ज़्यादा कायल इसके हैं कि आपके टूल्स एंड टेक्निक्स के अंदर और आपके प्रोडक्शन की कैपेसिटी के अंदर और आपकी जो मौजूदा चीज़ें हैं, जो आपके अंदर मौजूद चीज़ें हैं, उन्हीं के अंदर बेहतरी लाकर वेस्ट को रिड्यूस करके बेहतरी लाए जाए। अब हम लाइन बाय लाइन कोशिश करेंगे इसको अंडरस्टैंड करने की। सबसे पहले innovation is kingpin of the Schumpeter theory of economic development. उसके बाद वो बोलते हैं कि डायनामिक और vibrant because of the innovation. Thirdly वो बात करते हैं कि innovation is defined as change in existing production system to be introduced by the entrepreneur with a view to make profit and reduce cost. वही बात जो हमने कर दी। सेकंड में अगर देखें तो उनकी आइडिया को देखते हुए अपॉर्चुनिटी थ्रू टेक्नोलॉजी और अपॉर्चुनिटी थ्रू ऑर्गेनाइजेशन इनोवेशन। यहाँ मैं कुछ बात करना चाहूँ, वो ये कि आप हायरार्किकल स्ट्रक्चर को लेकर आते हैं या आप हॉरिजॉन्टल स्ट्रक्चर को लेकर आते हैं। खास तौर पे याद रखिए कि एंटरप्रेन्योर जो है वो हायरार्किकल स्ट्रक्चर पे ज़्यादा देर नहीं चल सकते। जब तक शेयर ऑफ आइडियाज़ नहीं होंगे, शेयरिंग ऑफ आइडियाज़ नहीं होंगे, आपको चेक करना पड़ेगा कि आम तौर पे जो एंटरप्रेन्योर्स हैं वो रेड ओशन स्ट्रेटजीज के मुताबिक नहीं चलते, यानी रेड ओशन के ऊपर नहीं रहते, यानी कट थ्रोट कंपटीशन हो, मार्केट के जो है वो बहुत ज़्यादा कंपटीशन हो, हाई कंपटीशन हो, कॉस्ट की लड़ाई चल रही हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको पेप्सी और पेप्सी और कोक का देख लें, लेकिन उसके अंदर कंपैरिजन के अंदर अंदर आप देखेंगे तो लोग टेस्ट का कंपैरिजन तो करते हैं, लेकिन प्राइस के अंदर डिफरेंस आपको नज़र नहीं आएगा। इसी तरीके से मार्केट कंपटीशंस को अगर आप देखते जाएं तो ये जितने भी कंपटीशन आपस में पड़ रहे होंगे, मैं प्रोडक्ट्स का अगर नाम भी ले लूँ तो खैर है, यानी अगर आप देखते हैं कि नोकिया है या सैमसंग है, अगर आप कोक और पेप्सी कि ट्रेडिशनल किस्म का आपस में कट थ्रोट कंपटीशन है। किसी टाइम पर यह होता है कि एक साल या छः महीने के करीब पेप्सी का जो है वो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बढ़ जाता है और एक का जो है वो रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट अगले छः महीने में बढ़ता है। सीजनल इफेक्ट भी हो सकते हैं, चेंज भी आ सकता है और एक डिज़ाइन अब आकर आ गया, बहुत ज़्यादा डिस्कशन में आ गया और आपकी डिस्कशन में भी रहता होगा कि पेप्सी स्वीट है या बेटर टेस्ट में, या थोड़ा सा अडल्ट्स किसको पसंद करते हैं। स्वीट पेप्सी जो है वो बच्चे पसंद करते हैं, कोक जो है वो अडल्ट्स के लिए। तो अब पॉइंट ये कि ये मुख्तलिफ़ किस्म की डिस्कशंस हैं, लेकिन अगर मैं देखूं तो हम thousands of the thousand products की तरफ जाएं, प्रॉक्टर एंड गैम्बल की तरफ चले जाइए या आप नेस्ले की तरफ प्रोडक्ट्स की तरफ चले जाइए या बाकियों की कंपटीशंस की तरफ चले जाइए, तो मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स का आपस में प्राइस पर, डेमोग्राफिक पे, जियोग्राफिक पे, साइकोग्राफिक पे, बिहेवियर पे, प्राइस पे, सो एंड सो फोर्थ, ये मुख्तलिफ किस्म के कंपटीशंस जब आएंगे तो मैं मोस्टली इसको रेड ओशन कहता हूँ। When there is no competition और उसी कंपटीशन के अंदर कोई चेंज लेकर आना, यानी अल्टीमेट ट्रेडिशनल कंपटीशन को चेंज कर देना, जब वो चेंज कर देगा तो वो ब्लू ओशन कहलाएगी। ये शम्पीटर साहब के बाद बहुत बाद में रेड ओशन और ब्लू ओशन का आइडिया आया, लेकिन अब मैं जो बात करने जा रहा हूँ वो ब्लू ओशन को इसलिए लेकर आया। फॉर एग्जाम्पल बाटा और सर्विस चल रहे थे, इसके बाद बहुत से और भी प्रोडक्ट्स आना शुरू हो गए, लेकिन मार्केट चेंज तब हुई जब जूतों के अंदर से उन्होंने कहा कि आपको हैंडमेड लेदर शूज़ दे दिए जाएं, आपके काफ की भी केयर की जाए, आपकी उंगलियों की, आपके पंजे की, आपकी ओवरऑल फुट स्ट्रक्चर के ऊपर, और आपको ये भी एक नया आइडिया और नया इनोवेशन दिया जो हश पपीज़ की तरफ पहली दफ़ा आया। उन्होंने कहा कि 277 पॉइंट्स होते हैं मेडिकेशन के। अच्छा, यानी आपके अंगूठे के अंदर जो है वो कुछ ऐसे पॉइंट होंगे, यानी आपकी एड़ी के अंदर जो कि शटिका पॉइंट्स हैं, यानी प्रेशर पंक्चर पॉइंट्स जो हैं, अगर वो नीचे लग गए तो मेरे दिमाग को उतनी ही बेहतरी आएगी। ये ये वो आइडियाज़ हैं, यानी जितने ज़्यादा इनोवेटिव मेडिकल आइडियाज़ आ गए, फिर मेडिकेटेड शूज़ के आइडियाज़ आ गए, और अब आपके पास मार्केट में इतनी ज़्यादा वेरिएंट्स हैं कि आप उसके अंदर देख सकते हैं। लेकिन जो हैंडमेड लेदर शूज़ हैं उन्होंने उस मार्केट को तोड़ा किस तरह कि मिलियन ऑफ बिलियन डॉलर्स की जो इन्वेस्टमेंट के साथ बड़ी कंपनीज मैस प्रोडक्शन कर रही थी, टेलर प्रोडक्ट्स जो हैं वो थोड़ी प्रोडक्ट, थोड़े रिसोर्सेज के साथ, थोड़े मामलात के साथ, इवन उनके पास स्टोरेज और कैपेसिटी भी नहीं होती, बड़े बड़े मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स भी नहीं होते, और उनका जो है वो बाज़ औक़ात रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बढ़ जाता है, उनकी डिमांड ज़्यादा हो जाती है और उनकी जो ब्रांड इक्विटी है वो भी बढ़ जाती है। ब्रांड इक्विटी मैं किसी दिन और भी समझाऊंगा, यानी इक्विटी से मुराद ये है कि आपकी ब्रांड जो परसेप्शन है वो बढ़ जाती है। अब आगे हम चलते हैं कि वो कहते हैं कि innovation and entrepreneurship are seen as clearly interrelated as a role of entrepreneurship in Schumpeter can only be understood if it is placed against the background of the theory of innovation. अब यहां पर हम देखते हैं कि theory of innovation is all about.
How we understand the idea of managing thing in the process of the circular flow, उसके अंदर आप जितना इनोवेट कर जाएं आपको आइडियाज बेटर मिल जाएंगे। Thank you very much and we will come up with the new module. Thank you.